प्रणाम क्या कोई बात है क्या कोई राज है जो आप हमसे कहना चाहती हो आपकी आखों से अश्रुधारा बहती हुई हमें नजर आई है हम इसका कारण जानना चाहते हैं माता पुत्र गोपिचंद कई रोज बीट गए मुझे तुमारे पिताजी की रहरे करके याद आ रही ह है मुझे अपने पिछले दिन याद आ रहे हैं आज जो तुम्हारी आयू है जब तुम्हारे पिताजी की आयू हुआ करती थी इस तरह की आज मुझे वह समय याद आ रहा है आज जिस अवस्था में तुम हो इसी वस्था में तुम्हारे पिताश्री स्वर्गवासी हो काहिए चलिए ये माता क्यों आखों में पाणी वे माता क्यों आखों में पाणी वे माता क्यों आखों में पाणी मत ना पूछे लाले मेरे मने आगियार पुराणी वे माता क्यों आखों में पाणी वे माता क्यों आखों में पाणी अरी टप टप आंसु गिरे नैन तें कर्द भर्या तेरी वाणी में के बतलाओं बेटा तने मा तेरी परिशानी में ये तेरा ध्यान पहुच गया माता बीती हुई कहाणी में मेरे रोब के हुई पावली विद्वा हुई जवानी में सारी दुनिया आनी जानी मेरे मत ना पूछ लाल मेरे मन आगी यात पुरानी वे माता क्यों आखो में पानी वे माता क्यों आखो में पानी ज्या बाते आलो आँ ज्या बाते यह इस प्रकृति का नियम है जो जी भी संसार में आता है एक रोज उसे अवस्य जाना होता है यह सारी आपके व्यर्थ की बाते है माता व्यर्थ की बाते नहीं है तू नहीं जानता कि आज तेरी मा किसे दुख से गुजर रही है अगर जानना ही चाहता है तो दू सवाल कर मैं तुझे बताती हूं जो आता वो जाता माता ये सब खेल विधा आता के ये तो मैं भी जानू बेटा नियम बने ये दाता के अरी के दर्सन करना चाहती तू खास भरतरी भाता के तेरा काड़ जाओ फट जागा आदेश कठ तेरी माता के खोले सुना दे दिल की कहानी मत ना पूछ लाले मेरे आगिया तुराणी ये माता क्यों आखो में पानी ये माता क्यों आखो में पानी ये माता दे बता तेरा मैं उकंब जाना चाहू सू मत करिये इन कार लाले तने मैं समझाना चाहू सू अरी हाजिर है मेरी जान मात मैं वचन निभाना चाहू सू गोपी चन पेटे में तने अमर कराना चाहू सू अमार नहीं कोई जग मैं पिराहणी अमारे नहीं कोई जब मैं पिरानी मत ना पूछ लाले मेरे आगी याद पुरानी ए माता क्यों आखों मैं पानी ए माता क्यों आखों मैं पानी और के क्या करने उस्ताजुके जी अगर कोई बात कोई राज अगर आपके दिल में हैं जिसे आप जुबा पर लाना चाहती हो तो मैं आपका हर वतन निभाने के लिए तैयार हूं अच्छा हां अगर ऐसा है तो पुत्र गोपी चंद तू अमर हो जाओ जोग ले ले अपनी मा की आग्या का पालन कर ले अगर तू मेरे दिल की बात को मानना चाहता है तो मैं तुझे जोग दिलाना चाहती हू जा जोगी हो जा शरीर को मर बना ले ये सारी बाते आप एक पुत्र के महों में पढ़कर के मेरे सामने कहरी हो माता हां कहरी हो क्योंकि ये बिल्कुल प्रकरती के नियम के खिलाप है कुछ खिलाप नहीं है अगर एक मा अगर एक मा अपने बेटे को मर कराना चाहती है तो इ तेरे पिता को जाते हुए देखा हैं नहीं चाहती कि तू संसार को छोड़ करके जला जाए मेरे लाल एक रोज मरना है सब को एक रोज मरना है सब को अपना दिल समझाई तू गुरू जलंधर का चेला बड़ अमर शरीर बड़ाई तू अजे भडाना प्रीदी चौधरी सुर में भरके गई तू मिल जागा हरे राम बैसला कुशक बड़ाली जाए तू और कवताई जिसे की तू फाने कवताई जिसे की तू फाने मत ना पूछे लाले मेरे आगी याद पुराणी वे माता क्यों आखो में पाणी वे माता क्यों आखो में पाणी